उनका एक ही साथ ही उत्तर है कि अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़ कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में है उससे भी जादा खराब हो डॉक्टर रानावत और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंदो गया सिर्फ वीलचेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले जी क्या करें डॉक्टर बोलता ओपरेशन मत करें बोलते हैं चूना खाईए चूना चारिये हैं अमलता को कम करता है ज्यादा अमलता बढ़े तो अर्थराइटिस होता है तो चूना खाईए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में चाच में पानी में जूस में और एक द वो है हार सिंगार का पेड़, हार सिंगार देखा है, परिजात, हार सिंगार, छोटा सफेद रंग का एक फूल आता है, और केसरिया डिंडी होती है, सफेद फूल और केसरिया डिंडी बहुत तेज खुश्बू है, रात को ही खिलता है, रात रानी भी कुछ लोग कहते हैं, ह प्रमांड में सबसे जादा चारिये माने जाते हैं, जो भी ओशदियां, तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं, चार-पांच पत्ते पीसिये, पीस कर पानी में डालिये, खूप उबालिये, पानी इतना उबालिये के थोड़ा कम हो जाए, आधा रह जाए, फिर थंडा कर पीजे, फिर वोई पानी चाय की तरह से चुसकियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे, मैंने ये देखा है, गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशन्ट को हफते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है, तो ये कहीं भी मिल जाएं, नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में हैं, तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे, सब अपने घर में लगा लें, गंबले में हो जाता है, आसान है, और कुछ खाली स्पेस है, तो जरूर, क्यों? ये हर घर में रहे पेड़, कारण क्या है कि आज अर्थराइटिस ही सबसे ज़्यादा त दोनों ही खतम होती है इस हार सिंगार के पकॉन